नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 7 अगस्त 2021 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स से संबंधित, दूसरा इशू हम डिस्कस करेंगे साउथ एशिया में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन से संबंधित और तीसरा इशू हम डिस्कस करेंगे स्कूल को रीओपन करने से संबंधित। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article retrospective tax से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। देखो, सबसे पहले तो हम बैकग्राउंड जानेंगे। रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स से संबंधित बैकग्राउंड क्या है, वोडाफोन का केस क्या है, केरन एनर्जी कंपनी का केस क्या है। उसके बाद बैकग्राउंड जानने के बाद हम डिस्कस करेंगे कि नया क्या हुआ है। देखो, केरन एनर्जी के केस को समझने से पहले हम वोडाफोन का केस समझते हैं। वोडाफोन कंपनी के साथ क्या हुआ था, क्योंकि केन एनर्जी का जो केस है वो वोडाफोन जैसा ही है। आपको याद होगा 2007 के आसपास हमारे देश में एक टेलीकॉम कंपनी हुआ करती थी, हच। ये हांगकांग की कंपनी थी जो इंडिया में ऑपरेट किया करती थी। इस कंपनी के शेयर्स को एक्वायर किया गया वोडाफोन के द्वारा। अब वोडाफोन जो कंपनी है वो यूके की कंपनी है, लेकिन देखो वोडाफोन ने हच को जो एक्वायर किया, ये डील हुई कहां पर? केमैन आइलैंड्स में। आपके मन में एक बात ये आई होगी कि एक यूके की कंपनी हांगकांग की कंपनी से इंडिया की एसेट्स परचेज कर रही है, वो भी एक केमैन आइलैंड में, तो ये डील इंडिया में क्यों नहीं साइन हुई? क्योंकि देखो ये कंपनीज चालाक थी, इनको पता था कि केमैन आइलैंड्स जो है, जो कि वैसे यूके की एक ओवरसीज टेरिटरी है लेकिन कैरेबियन सी में है, तो इन कंपनीज को पता था कि अगर केमैन आइलैंड्स में हम जाके डील करेंगे तो फिर वहां पे हमें कैपिटल गेन नहीं देना पड़ेगा। वहां पे जाके डील करना मतलब केमैन आइलैंड्स में आप सब एक फर्जी सी कंपनी स्टैब्लिश करो, दोनों ने फर्जी फर्जी कंपनी स्टैब्लिश की और उन फर्जी कंपनीज के थ्रू डील हुई। अब चूंकि केमैन आइलैंड्स में कैपिटल गेन टैक्स तो जीरो लगता है, तो इन्होंने इन दोनों कंपनीज ने इस पूरी डील को कंप्लीट कर लिया बिना कैपिटल गेन टैक्स किए। तो इंडिया के उस समय फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे प्रणब मुखर्जी, उनको लगा ये क्या बेवकूफ़ बना रहे हैं, मतलब इंडिया में हज की एसेट्स को बेचा गया है और उसे वोडाफोन की कंपनी ने खरीदा है और इफेक्टिवली टैक्स नहीं मिला इंडिया को बिल, बिल, बिल्कुल भी। चलो एक पल के लिए हमने मान लिया कि इन्होंने यूके को टैक्स दिया क्योंकि वोडाफोन यूके की कंपनी है, या फिर हांगकांग को टैक्स दिया गया क्योंकि हच जो है वो हांगकांग की कंपनी है। नहीं, किसी को भी टैक्स नहीं मिला। तो प्रणब मुखर्जी ने कहा क्या कोई ऐसी ट्रांजैक्शन हो सकती है जिसमें प्रॉफिट हो लेकिन कोई टैक्स भी ना दे किसी को भी। तो उस समय इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने टैक्स लाइबिलिटी रेज कर दी वोडाफोन के अगेंस्ट। अब आपके मन में आया होगा वोडाफोन के अगेंस्ट क्यों? क्योंकि देखो वोडाफोन ने परचेज किया था हच हच इंडिया को, यानी हच की इंडियन एसेट्स को, तो कायदे से वोडाफोन को टीडीएस काटना चाहिए था। मतलब वोडाफोन ने जब पैसा दिया था हच को तो उसमें से कुछ पैसा वोडाफोन के द्वारा काट दिया जाता और उसे इनकम टैक्स अथॉरिटीज को दे दिया जाता। ऐसा इंडियन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सोचा था। तो फिर वोडाफोन के अगेंस्ट टैक्स लाइबिलिटी रेज कर दी गई इंडियन टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा। लेकिन वोडाफोन ने पैसे देने से इनकार कर दिया कि भैया ऐसे कैसे, मतलब आपके टैक्स सिस्टम में लूप होल्स हैं, आप उन्हें ठीक कीजिए, हमने जो कुछ किया इसमें कुछ गलत नहीं है। तो मामला पहुँचा हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने सरकार के पक्ष में फैसला दिया। हाई कोर्ट ने कहा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने जो टैक्स लाइबिलिटी रेज की है वोडाफोन के अगेंस्ट, वो बिल्कुल सही है। तो वोडाफोन ने फिर अपील फाइल कर दी सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया वोडाफोन के पक्ष में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि टैक्स सिस्टम में कमियाँ हैं तो फिलहाल के लॉ के अनुसार वोडाफोन को कोई टैक्स देना बनता नहीं है। मतलब वोडाफोन सुप्रीम कोर्ट में केस, वोडाफोन सुप्रीम कोर्ट में केस जीत चुका था। अब देखो, सुप्रीम कोर्ट देश की सबसे बड़ी कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया तो सरकार को मान लेना चाहिए था, नहीं। सरकार ने क्या किया, उस समय 2012 की यह बात है, सरकार ने यह किया कि सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला जो दिया है अभी के कानून के हिसाब से दिया है, बट रिट्रोस्पेक्टिव कानून चेंज कर दिया। इनकम टैक्स एक्ट जो 1961 है ना, उसको रिट्रोस्पेक्टिवली चेंज कर दिया गया सरकार के द्वारा और कहा गया कि फ्यूचर में, मतलब 1961 से लेकर अभी तक जो भी ट्रांजैक्शंस हुई हैं उन पर यह नया जो प्रोविजन ऐड किया गया है वो लागू होगा। आप बताइए क्या ये सही है या गलत है? देखो, रिट्रोस्पेक्टिव कोई चीज इंप्लीमेंट करना वो तो गलत ही है। मतलब कायदे से अब कोई भी कंपनी इंडिया में इन्वेस्ट करती है तो प्रेजेंट लॉज को ध्यान में रख के ही करती है ना कि अभी फिलहाल इंडिया में लॉ ये है, लेकिन आप पीछे जाके कानून चेंज कर देते हो कि हमने कोई नई चीज ऐड की है और ये चीज 1961 से लागू होगी, तो तो उस कंपनी को लगेगा ना कि भैया मैंने तो आपके देश में इन्वेस्ट किया है प्रेजेंट लॉज को देखते हुए कि मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी सुरक्षित रहेगी, मुझे कितना टैक्स देना पड़ेगा। बट अब आप नया प्रोविजन ऐड कर रहे हो, वो भी बहुत पीछे से, यानी 1961 से आप कह रहे हो कि जितनी भी ट्रांजैक्शन हुई हैं उन पर यह नया प्रोविजन इंप्लीमेंट होगा। तो इसका मतलब तो आपका टैक्स इन्वायरमेंट स्टेबल नहीं है ना, आप कभी भी कुछ भी कर देते हो, पीछे से इंप्लीमेंट कर देते हो। लेकिन सरकार ने ऐसा किया। देखो, अब कायदे से सिस्टम में गलतियाँ थी, कमियाँ थी, जिसका फायदा इन कंपनीज के द्वारा उठाया गया, बट रिट्रोस्पेक्टिवली किसी नए खास करके टैक्स प्रोविजन को इंप्लीमेंट करना ये किसी भी देश के इन्वेस्टमेंट सिनेरियो के लिए अच्छा नहीं है। ये गलती सरकार के द्वारा की गई 2012 में। प्रणब मुखर्जी अपनी किताब में लिखते भी हैं कि मनमोहन सिंह जो हमारे देश के प्रधानमंत्री थे उस समय पी चिदम्बरम सबने विरोध किया था, आप ऐसा मत कीजिए। उस समय प्रणब मुखर्जी वित्त मंत्री थे, इससे देश में इन्वेस्टमेंट इन्वायरमेंट खराब होगा। बट प्रणब मुखर्जी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में केस हारने के बाद ये रिट्रोस्पेक्टिवली लॉ चेंज किया गया और नई चीज़ ऐड की गई कि अगर इंडिया की एसेट्स को ऑफशोर भी बेचा जाता है, यानी किसी ऐसे आइलैंड पर बेच दिया जाता है जो टैक्स हेवन है, तो भी इंडिया को टैक्स देना पड़ेगा। तो फिर देखो, चूंकि वोडाफोन यूके की कंपनी थी और यूके और इंडिया के बीच एक बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी उस समय साइन थी कि अगर कंपनीज के बीच आपस में डिस्प्यूट हो जाता है तो उसे एमिकेबली सुलझाया जाएगा आर्बिट्रेशन के थ्रू। तो सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद जब सरकार ने रिट्रोस्पेक्टिव कानून चेंज किया तो फिर वोडाफोन इस केस को लेके गया आर्बिट्रेशन कोर्ट के पास, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के पास। तो तीन महीने पहले परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का वर्डिक्ट आ गया और कोर्ट ने यही कहा कि इंडिया ने जो कुछ किया है वो गलत है, रिट्रोस्पेक्टिव आप टैक्स प्रोविजंस को एंड नहीं कर सकते, यानी वोडाफोन केस को इंडिया हार गया आर्बिट्रेशन कोर्ट में। और देखो, एक हैरानी की बात आपको बताऊं, जो ये आर्बिट्रेशन कोर्ट जिसमें इंडिया केस हारा ना, इसमें तीन नॉमिनी होते हैं, जिस एक को रिकमेंड किया गया वोडाफोन ने, एक को रिकमेंड किया इंडिया ने और एक न्यूट्रल। बट इवन इंडिया के जो नॉमिनी थे ना, यानी जिस जज को इंडिया ने अपना नॉमिनी बनाया था कि इनको आप इस आर्बिट्रेशन पैनल में शामिल कर लो, इवन उन्होंने भी इंडिया के खिलाफ ही वर्डिक्ट दिया। तो वोडाफोन केस का जो वर्डिक्ट सामने आया था ना, वो यूनैनिमस था, यानी तीनों के तीनों जजेस ने यही कहा कि इंडिया की गलती है, इंडिया के केस में कोई मेरिट नहीं है और वोडाफोन को कोई टैक्स देना बनता नहीं है इंडियन सरकार को। तो अब देखो, ये तो हमने बात की वोडाफोन के केस की, तो ये तो हमने बात की वोडाफोन के केस की। अब बात करते हैं केरन कंपनी के केस के बारे में। देखो हुआ क्या, 2011 में केरन इंडिया जो कि एक ऑयल कंपनी है, केरन एनर्जी ये एक पेरेंट कंपनी है, मतलब केरन इंडिया कंपनी के जो शेयर्स थे वो केरन एनर्जी के पास थे। काफ़ी वैसे इस केस में कॉम्प्लेक्सिटीज़ भी हैं क्योंकि बीच में एक केरन यूके कंपनी भी है, बट इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज़ में आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली बता देता हूँ, केरन इंडिया के जो शेयर्स थे उसको बेच दिया गया केरन एनर्जी कंपनी के द्वारा वेदांता को। लेकिन जब ऐसा किया गया तो फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इसी रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स प्रोविजन के आधार पर बोला कि भैया आप हमें टैक्स दीजिए। इवन इस केस में तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पूरी ट्रांजैक्शन को कंप्लीट ही नहीं होने दिया, 9.8% समथिंग कुछ शेयर्स खुद के पास ही रख लिए, इवन डिविडेंड भी नहीं ट्रांसफर होने दिया, डिविडेंड ट्रांसफर होने पे रोक लगा दी गई, टैक्स रिफंड भी नहीं लेने दिया।
मतलब जबरन आप कह सकते हो टैक्स वसूल ही लिया गया अलग अलग तरीकों से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा कि आप भाग जाओगे, आप हमें टैक्स दे दीजिए, टैक्स जबरन ले लिया गया। तो इस केस में भी जो केर्न एनर्जी थी वो इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के प्रोविजंस के अनुसार गई कहाँ पर, आर्बिट्रेशन कोर्ट के पास में, और अब उसी आर्बिट्रेशन कोर्ट का फैसला आया है और इंडिया ये केस हार गया है। आदेश दिया गया है कोर्ट के द्वारा कि 1.4 बिलियन डॉलर्स डैमेज दिया जाए इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा केर्न एनर्जी कंपनी को। तो वोडाफोन का केस भी इंडिया हार गया और केर्न का केस भी इंडिया हार गया। अब देखो इसमें बहुत सारे इश्यूज इन्वॉल्व हैं। चलो वोडाफोन का केस इंडिया हारा, तो इंडिया को कम से कम टैक्स देना तो नहीं है ना, सिर्फ 80 करोड़ रुपए देना है इंडिया को, क्योंकि इंडिया ने टैक्स लिया नहीं था वोडाफोन से। जैसे कि केर्न एनर्जी के केस में हुआ कि जबरन इंडिया ने टैक्स ले ही लिया, 9.8% शेयर्स रख लिए, डिविडेंड नहीं ट्रांसफर होने दिया, टैक्स रिफंड नहीं जाने दिया। तो अब 1.4 बिलियन डॉलर्स देने पड़ेंगे केर्न के केस में। वोडाफोन के केस में सिर्फ 80 करोड़ देने हैं, लेकिन केर्न एनर्जी के केस में 1.4 बिलियन डॉलर्स देने हैं। कितनी बड़ी रकम है। पैसे वैसे ही नहीं है सरकार के पास में, आपको पता है महामारी का समय है, सरकार के पास तो पैसों की बहुत कमी है। इवन देखो जितना लंबा ये केस चलेंगे ना, उतना ही इंडिया के बारे में इंडिया की जो रेपुटेशन है इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली कंट्री की, वो ख़राब होती है। क्योंकि फिर विभिन्न देशों को लगेगा, विभिन्न कंपनीज को लगेगा, अरे यार इंडिया में तो रिट्रोस्पेक्टिव कुछ भी इंप्लीमेंट कर देते हैं और वहाँ पे इन्वेस्ट करना सेफ नहीं है। मतलब आज ये नीति है, कल को रिट्रोस्पेक्टिवली कुछ अलग ये प्रोविजन ऐड कर देंगे और बोलेंगे कि आप हमें नया ये टैक्स दो, वो टैक्स दो। तो ये इन्वेस्टमेंट के लिए ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। अब देखो एक चीज़ हुई क्या, आर्टिकल में ये भी बोला जाता है कि जब ये प्रधानमंत्री मोदी उस समय विपक्ष में थे तो उन्होंने कहा था कि ये रिट्रोस्पेक्टिवली टैक्स लाइबिलिटी रेज करना ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये देश के इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली इमेज के लिए अच्छा नहीं है। लेकिन 2014 में प्रधानमंत्री मोदी, मतलब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन गए, लेकिन उसके बाद अब कायदे से सरकार को पहले साल में ही ठीक कर देना चाहिए था ये सब कुछ, इंडिया केस हारता ही ना और इमेज और ज़्यादा ख़राब नहीं होती। लेकिन उस समय काफ़ी आरोप लगे थे कि ये एनडीए की जो गवर्नमेंट है वो सूट बूट की गवर्नमेंट है, गरीबों के लिए काम नहीं करती। तो सरकार को ऐसा लगा होगा कि अगर हम इन केसेस को परस्यू नहीं करते हैं तो हमारी इमेज और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी कि ये सरकार जो है बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप्स के लिए काम करती है, गरीब लोगों के लिए कुछ नहीं करती और बड़े-बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप्स के जो टैक्स लाइबिलिटी है वो माफ़ कर दी जाती है। तो सरकार ने इन केसेस को परस्यू करना जारी रखा।
अब वोडाफोन का वर्डिक्ट आ चुका है, लेकिन सरकार के पास ऑप्शन था कि तीन महीने के अंदर अंदर या तो अपील फ़ाइल की जाए या फिर ना की जाए। और सरकार ने अपील फ़ाइल कर दी तीन महीने के अंदर अंदर। इवन देखो, केरन एनर्जी के केस में भी सरकार ने तीन महीने के अंदर अंदर अपील फ़ाइल कर दी आर्बिट्रेशन कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट। बट देखो, जो केरन एनर्जी कंपनी है, वो फ्रांस की कोर्ट के पास चली गई कि आर्बिट्रेशन कोर्ट का जो फैसला आया है, इसे इंप्लीमेंट करवाया जाए और फ्रांस में इंडिया की जो प्रॉपर्टीज़ पड़ी हैं, जैसे एम्बेसी की बिल्डिंग है और प्रॉपर्टीज़ इंडिया की पड़ी होंगी, उनको सीज किया जाए एज ए गारंटी के तौर पर कि इंडियन गवर्नमेंट केरन कंपनी को पैसा दे आर्बिट्रेशन कोर्ट के फैसले के अनुसार। ये देखो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा ही ह्यूमिलिएशन था। मान लीजिए इंडिया की प्रॉपर्टीज़ जो हैं उनको जब्त कर लिया जाता है किसी फॉरेन कंट्री में और इसलिए कि इंडिया को किसी कंपनी को पैसे देने हैं, एज ए गारंटी के तौर पर इंडिया की प्रॉपर्टीज़ को जब्त किया गया है। तो ये आप बताइए कितने ज़्यादा शर्म की बात है। बेइज्जती भी काफ़ी हो रही थी इंडिया की कि इवन आर्बिट्रेशन कोर्ट के फैसले के आने के बाद भी इंडिया इस रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स को ख़त्म नहीं कर रही है। सरकार पे काफ़ी प्रेशर था क्योंकि कोविड 19 की महामारी की सिचुएशन में फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही है, जबकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट देश की इकोनॉमी में बड़ा रोल प्ले कर सकती है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए सरकार ने डिसीजन लिया कि बस यार बहुत हो गया, अब हम इस रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स को परस्यू नहीं करेंगे। सरकार ने कल ये कहा कि पार्लियामेंट में एक बिल हम लेके आएँगे 2012 में रिट्रोस्पेक्ट टैक्स संबंधित जो ये अमेंडमेंट थी इसे नलीफाई करने के लिए। सरकार जो बिल लेके आएगी उसमें दो तीन मुख्य बातें देखो ये होगी। सरकार ने कहा है कि 2012 से पहले जो ट्रांजैक्शंस हुई थी ऑफशोर ट्रांजैक्शंस, उन पर रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स नहीं लगेगा, ऐसा सरकार ने बोला है। ऑलरेडी जो केस चल रहे हैं या फिर सरकार ने टैक्स वसूल लिया है तो वो सारा टैक्स सरकार वापस देने के लिए तैयार है। इवन जो लिटिगेशन कॉस्ट आई है कंपनीज की उसे भी सरकार चुकाने के लिए तैयार है। तो वैसे देखो ये बहुत अच्छा स्टेप है, लेकिन सरकार ने बिल में यह भी प्रोविजन किया है हम वेरियस कंपनीज को पैसा तभी वापस करेंगे अगर कंपनीज दो तीन कंडीशंस को फुलफिल करती हों। एक तो जिस कंपनी ने इंडिया के खिलाफ केस करके रखा है वो अपनी लिटिगेशन वापस लेती है। दूसरा, इंडिया पैसा तो दे देगी, लिटिगेशन कॉस्ट भी दे देगी, अगर टैक्स वसूला है रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स 2012 से पहले की ट्रांजैक्शंस पर, उसे भी इंडिया वापस कर देगी, लेकिन कंपनीज इंडिया से डैमेजिंग कॉस्ट नहीं मानेगी। मतलब ऐसा नहीं कि कंपनी यूँ बोल दे कि हाँ इंडिया के टैक्स वसूले जाने के कारण हमें इतने का नुकसान हो गया, इंटरेस्ट भी दो। नहीं, ना तो इंडिया इंटरेस्ट देगा, ना ही कोई डैमेज देगा, ना ही कॉस्ट देगा। जितना टैक्स इंडिया ने वसूला है वो इंडिया वापस दे देगा, जितना लिटिगेशन पे कॉस्ट आई है वो इंडिया वापस दे देगा। ऐसा प्रोविजन किया है इस बिल में, टैक्सेशन लॉ अमेंडमेंट बिल 2021।
देखो, सरकार का ये जो फैसला है ना, बिल लाने का, रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स को ख़त्म करने के लिए अच्छा फैसला है, लेकिन ये पहले ही इंप्लीमेंट कर देते, पहले इंप्लीमेंट करते तो इतनी बेइज्जती तो नहीं होती इंडिया की। सरकार कहती है हम परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के फैसले का इंतजार कर रहे थे। सरकार बेवकूफ़ समझती है, <laughs> बेवकूफ़ इसलिए समझती है, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के फैसले के अगेंस्ट इन्होंने अपील भी फाइल कर दी। अगर आप परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के फैसले का इंतजार कर रहे थे तो कम से कम उस फैसले के खिलाफ अपील तो फाइल नहीं करते ना। अपील भी इन्होंने फाइल कर दी, लीगल कॉस्ट भी आई होगी, खर्चा भी लगा होगा अपील फाइल करने का। तो फिर जब आपको ये फैसला लेना ही था तो फिर अपील फाइल ही क्यों करी भैया? कम से कम वो पैसे तो बचा लो थोड़ा बहुत, एक एक पैसे की कीमत है। खैर, देर आए दुरुस्त आए। इस फैसले के देखो काफ़ी सारे फायदे हैं। सबसे पहला तो जो जिन कंपनीज का केस चल रहा है रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स से संबंधित, अब उन कंपनीज को अपॉर्चुनिटी मिलेगी ये सारे मैटर्स सोल्व करवाने की। दूसरा, जो फॉरेन इन्वेस्टर्स के मन में एक डाउट होता है कि इंडिया तो देखो ऐसा देश है जहां पर पॉलिसी में बिल्कुल ही स्टेबिलिटी नहीं है, कभी भी ये रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगा देते हैं, तो सरकार का ये बढ़िया फैसला है उन फॉरेन इन्वेस्टर्स को विश्वास दिलाने के लिए कि देखो नहीं, ऐसा नहीं है कि पहले गलती हुई थी, अब हमने उस गलती को सुधार लिया है। और इन्वेस्टमेंट जब आएगी तो कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में जो ख़राब इकोनॉमी है वो भी स्टिमुलेट होगी, जॉब्स के अवसर पैदा होंगे। और सरकार के जो कमिटमेंट है कि इंडिया में जो टैक्स एनवायरनमेंट है वो होस्टाइल नहीं होगा, उसी के अनुरूप है सरकार का ये फैसला। सत्रह कंपनीज की लिटिगेशन चल रही थी रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स से संबंधित, वो सारी जो लिटिगेशंस हैं खत्म हो सकेंगी। लास्ट में आर्टिकल में कहा जाता है, अब देखो सरकार कैसे ना कैसे करके इन कंपनीज के साथ मामला खत्म ही कर दे, मतलब छोटी-छोटी चीज़ों को लेके ऐसा नहीं कि लिटिगेशन खत्म ना हो, अभी भी चलती रहे, थोड़ी बहुत जो नेगोशिएशन है ऊपर नीचे होती है तो सरकार खत्म कर दे अब इन कंपनीज का जो केस चल रहा है। दूसरा, आपको देखो लॉन्ग टर्म में अगर स्टेबल टैक्स एनवायरनमेंट बनाना है तो ट्रेड टैरिफ फ्लक्चुएट नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं कि इंपोर्ट करने पर ड्यूटी कभी आपने बहुत ज़्यादा लगा दी, कभी बहुत कम कर दी। जीएसटी रेट्स भी आप कम कीजिए। अभी स्लैब काफ़ी बड़ी है, पाँच परसेंट जीएसटी, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, स्लैब को छोटी करने की आवश्यकता है। और भी जो भी पॉलिसी है सरकार की उसमें कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए, क्लैरिटी रहनी चाहिए, वेग रूल्स नहीं होने चाहिए। ये सब होता है तो फिर इन्वेस्टर्स का जो भरोसा है इंडिया की इकोनॉमी में बना रहेगा, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल साउथ एशिया में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन यानी डिजिटलाइजेशन से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। देखो, कोविड नाइन्टीन ने ना सिर्फ पूरे वर्ल्ड में बल्कि साउथ एशिया में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के ट्रेंड को इंक्रीज किया है। आपको पता है कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत सारी जो सर्विसेज हैं वो ऑनलाइन हो गई, जैसे एजुकेशन मान लीजिए, हेल्थ सर्विसेज मान लीजिए, बिजनेस मान लीजिए। यहाँ पे कुछ आंकड़े हैं। इंडिया में वैसे तो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन ये प्रोजेक्ट सरकार ने पहले ही स्टार्ट कर दिया था, लेकिन महामारी आने के बाद इस प्रोजेक्ट के एग्जीक्यूशन में काफ़ी तेज़ी आई। इस प्रोजेक्ट में हर एक पर्सन को हमारे देश में हेल्थ आईडी देने का प्रोविज़न है। अभी वॉलंटरी है ये प्रोजेक्ट, मतलब आप अपनी एक हेल्थ आईडी बनवा सकते हो और अगर किसी डॉक्टर के पास जाओगे, आप अपनी हेल्थ आईडी दोगे तो उस हेल्थ आईडी की सहायता से डॉक्टर आपके प्रीवियस सारे हेल्थ रिकॉर्ड्स को एक्सेस कर सकेगा। तो कई बार कोई दिक्कत होती है, आप डॉक्टर के पास पुराने जो टेस्ट के रिजल्ट्स हैं वो लेके जाते हो ताकि दिखाया जा सके कि मेरी प्रीवियस हिस्ट्री ये है। वो सब पेपर्स ले जाने की आवश्यकता नहीं होगी, डॉक्टर अपने आप से इस आईडी की सहायता से आपका पूरा का पूरा जो प्रीवियस हेल्थ रिकॉर्ड है वो चेक कर सकेगा। बांग्लादेश की बात करें, बांग्लादेश में 2020 में जो ऑनलाइन सेल्स हैं 70 से 80 परसेंट इंक्रीज हो गई। बांग्लादेश में 2020 में 708.46 मिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू जनरेट हुआ इस ऑनलाइन सेल्स में। इवन नेपाल की बात आप कर लीजिए, कोविड नाइन्टीन के कारण नेपाल में जो इंटरनेट यूजर्स हैं उनकी संख्या 11 परसेंट इंक्रीज हो गई। बट देखो, डिजिटल डिवाइड अभी भी साउथ एशिया में काफ़ी ज़्यादा है। आज भी 50 परसेंट जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो विदाउट इंटरनेट है। बांग्लादेश की 59 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो विदाउट इंटरनेट है और पाकिस्तान की 65 परसेंट जो जनता है वो विदाउट इंटरनेट है। इस डिजिटल डिवाइड का देखो वेरियस सेक्शंस पर गहरा इंपैक्ट भी पड़ता है। जैसे साउथ एशियन वुमेन की बात की गई है, साउथ एशिया में जितनी महिलाएँ हैं उनमें से 51 परसेंट जो ये सोशल प्रोटेक्शन स्कीम्स होती है ना, जैसे मनरेगा है, इन स्कीम्स को एक्सेस नहीं कर पाती क्योंकि वो ऑनलाइन जुड़ी हुई नहीं है। बच्चों की बात करें, इस महामारी के कारण सब कुछ ऑनलाइन हो गया, एजुकेशन भी, लेकिन 88 परसेंट बच्चे, देखो बहुत ज़्यादा हैरान करने वाली फिगर है, 88 परसेंट बच्चे होम स्कूलिंग को एक्सेस नहीं कर पाए क्योंकि या तो इंटरनेट उनके पास था नहीं या फिर ठीक से नहीं चलता था। और जब बच्चे घर रहते हैं, ऑनलाइन भी एजुकेशन हासिल नहीं करते, तो काफ़ी तरह के रिस्क इन्वॉल्व होते हैं। जैसे अर्ली मैरिज कर दी कर दी जाती है, बहुत से बच्चों को चाइल्ड लेबर की दुनिया में धकेल दिया जाता है। चाइल्ड लेबर का एक टॉपिक हमने डिटेल से डिस्कस किया था, आपको याद होगा इस संडे, आपने नहीं देखा तो ये टॉपिक आप देख लीजिएगा। चाइल्ड लेबर का डिटेल से हमने डिस्कस किया, चाइल्ड लेबर की समस्या जो है वो कितनी ज़्यादा गंभीर हुई है कोविड नाइन्टीन के कारण, कैसे इस चाइल्ड लेबर की समस्या को ख़त्म किया जाए।
डिजिटल डिवाइड की हम बात कर रहे थे। डिजिटल डिवाइड की वजह से देखो बिजनेस भी डिसरप्ट होते हैं। छोटी छोटी फर्म्स जो ऑनलाइन नहीं हो पाती, एक्सपर्टीज नहीं होती छोटे बिजनेसमैन के पास में कि वो एकदम से अपने ऑपरेशंस को ऑनलाइन कर दे, तो ऐसे बहुत से बिजनेस फर्म्स का जो काम है वो ठप हो गया है। आंकड़ा भी दिया हुआ है, साउथ एशियन फर्म्स का जो सेल्स है वो 64% तक डिक्लाइन हुआ है, खास करके छोटी फर्म्स और वुमेन लेड फर्म्स का। अगर देखो कोविड 19 ने वर्क लाइफ को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म किया है, यूथ भी बदलते समय के हिसाब से स्किल हासिल नहीं करते हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या जो है वो और ज़्यादा बढ़ेगी। इसके बाद देखो कुछ दूसरे देशों के एग्जाम्पल दिए जाते हैं, जैसे सिंगापुर, जापान, साउथ कोरिया। इन देशों को आज के समय में ग्लोबल टेक्नोलॉजिकल हब्स के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जाता है। चाइना की बात करें, चाइना में स्मार्टफोन्स की मार्केट काफ़ी बड़ी है। ये सारे ओप्पो, वीवो, ये सारे चाइना के प्लेयर्स हैं। इंटरनेट पेनिट्रेशन काफ़ी ज़्यादा हुआ है चाइना में और जो डिजिटल पेमेंट है ये भी ज़्यादा होने लगी है। इन तीनों का रिजल्ट ये निकला है, चाइना का जो ई कॉमर्स इंडस्ट्री है वो 2024 तक तीन ट्रिलियन डॉलर्स पहुंच जाएगा। इंडिया की इकोनॉमी है तीन ट्रिलियन डॉलर्स की, सोच के देखिए उनका तो ई कॉमर्स इंडस्ट्री का साइज हो जाएगा 2024 तक तीन ट्रिलियन डॉलर्स। इवन जो ये डिजिटल बूम आया है आसियान कंट्रीज में भी, तो ये कंट्रीज मिलकर एक कॉमन मार्केट इनिशिएटिव चला रही हैं ताकि आसियान की जो मेंबर कंट्रीज हैं उनकी इकोनॉमी आपस में और ज़्यादा इंटीग्रेट हो। अब इसके बाद देखो अपॉर्चुनिटीज़ की बात की जाती है कि साउथ एशिया में इस डिजिटलाइजेशन की अपॉर्चुनिटी क्या-क्या है। पहला पॉइंट, कोविड 19 के बाद जो ये डिजिटलाइजेशन आया है, ई कॉमर्स का स्कोप काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, नई नई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हो सकती हैं और डिजिटलाइजेशन के माध्यम से साउथ एशिया के जो फर्म्स हैं बड़ी मार्केट को भी एक्सेस कर सकती हैं। इंडिया में 2030 तक ई कॉमर्स जो है वो 10 लाख जॉब्स जनरेट करेगा और 2026 तक इंडिया में ई कॉमर्स की जो मार्केट होगी वो 200 बिलियन डॉलर्स की होगी, चाइना के मुकाबले में तो बहुत ही कम। नेक्स्ट, जो फिनटेक कंपनीज हैं जैसे देखो पेटीएम, ये फाइनेंशियल इंक्लूजन को बिल्ड करके, फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब जैसे देखो कोई पर्सन अगर फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को अवेल कर रहा है, फॉर एग्जांपल उसके पास बैंक खाता है, इंश्योरेंस की स्कीम उसने ली हुई है, तो मतलब वो फाइनेंशियल इंक्लूजन में शामिल है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके पास ना तो बैंक खाता होता है, ना ही कोई इंश्योरेंस की स्कीम होती है, सरकार के ये जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में उन्हें अवेयरनेस भी नहीं होती है। हालांकि बैंक खाते की अवेयरनेस तो सभी को होती है, लेकिन वो उनका विश्वास नहीं है बैंकों के ऊपर। लेकिन ये छोटी-छोटी जो पेटीएम जैसी कंपनीज आई है ना, ये फाइनेंशियल इंक्लूजन को इंक्रीज करेंगी, इससे गरीबी कम होगी। पाकिस्तान का एग्जाम्पल दिया जाता है, पाकिस्तान का डिजिटल फाइनेंशियल सेक्टर जो है वो पाकिस्तान की जीडीपी को 7% तक इंक्रीज कर सकता है।
अगर देखो इस प्रकार से inclusive and sustainable digital transformation होता है तो समाज में जो सोशो इकोनॉमिक डिवाइड है, मतलब कुछ क्लास हायरार्की में ऊपर कुछ नीचे, या फिर इकोनॉमिकली देख लीजिए गरीब और अमीर के बीच की जो खाई है, ये सब कम होगा अगर inclusive and sustainable digital transformation South Asia में होता है। लास्ट में वे फॉरवर्ड की बात की जाती है, कैसे साउथ एशिया इस डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का फायदा उठाए। सबसे पहले तो देखो लीगल रेगुलेटरी या फिर जो भी पॉलिसी गैप्स हैं उनको फिल करने की आवश्यकता है। मतलब डिजिटलाइजेशन के रेगुलेशन में कोई दिक्कत है, कानून की कमी है, उन सबको एड्रेस करने की आवश्यकता है ताकि डिजिटल स्किल्स को बूस्ट किया जा सके। नेक्स्ट, इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है। अकेले इंडिया को 35 बिलियन डॉलर्स की एनुअल इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है अगर इंडिया को टॉप फाइव ग्लोबल डिजिटल इकोनॉमीज में रहना है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप देखो एक बहुत ही अच्छा मैकेनिज्म है। अगर रीजन में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने में पैसों की कमी है तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का सहारा लिया जा सकता है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए। नेक्स्ट, बट देखो कस्टमर को भी प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता है। जैसे जैसे डिजिटलाइजेशन आ रहा है कस्टमर और ज़्यादा वल्नरेबल है। साइबर अटैक आपको पता है और ज़्यादा होने लगे हैं, तो कस्टमर को प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता है। इसके बाद नेक्स्ट, प्राइवेसी को इंश्योर करने के लिए जैसे इंडिया में डेटा प्रोटेक्शन बिल अभी तक नहीं आया है, आने वाला है, उसी प्रकार से सभी साउथ एशियन कंट्रीज में प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए मैकेनिज्म होना चाहिए। लास्ट में देखो सभी साउथ एशियन कंट्रीज को, जैसे सभी साउथ एशियन कंट्रीज ने कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद हाथ मिलाया था, एक वीडियो कॉन्फ्रेंस भी ऑर्गेनाइज हुई थी, उसी प्रकार से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन से संबंधित प्रैक्टिसेस को आपस में शेयर करने के लिए साउथ एशियन कंट्रीज को आपस में हाथ मिलाना चाहिए, एक दूसरे से सीखना चाहिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया साउथ एशिया में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल स्कूल्स को ओपन करने से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल को कवर करते वक्त। देखो सोलह महीनों से स्कूल बंद है, बाकी सारी चीज़ें ओपन हो गई हैं, जैसे जिम और बिजनेसेस, मंदिर, सब कुछ ओपन हो गया है। मंदिर, मस्जिद, मतलब जितने भी रिलीजियस प्लेसेस है सारे ओपन हो गए हैं, लेकिन स्कूल्स अभी तक नहीं खुले हैं। स्कूल्स में देखो बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं, शेयर करना सीखते हैं, अपनी बारी का इंतजार करना सीखते हैं, नेगोशिएट करना सीखते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ करना सीखते हैं। और जो मिड डे मील वाले स्कूल हैं वहाँ पे बच्चों को न्यूट्रिशन मिलता है। घर के कैओस से घर में बहुत ज़्यादा उथल पुथल होती है, तो उससे बचने का भी स्कूल एक अच्छा माध्यम है। और देखो सारे पेरेंट्स तो ऐसे नहीं हैं जो एजुकेटेड हैं, तो वो पेरेंट्स जो एजुकेटेड नहीं हैं उनके लिए तो बच्चा स्कूल में जाता है तो उनको फ़ायदा होता है। अगर बच्चा घर में रहेगा तो वो एजुकेशन से वंचित रहेगा।
तो इसलिए स्कूल्स को ओपन कर देना चाहिए। जून 2021 में WHO और एम्स का एक सीरो सर्वे कंडक्ट हुआ, जिस पर कमेंट करते हुए एम्स के डायरेक्टर ने कहा कि 18 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उन बच्चों में देखो 50 परसेंट में तो एंटीबॉडीज मिली हैं और कई कई जगह पे तो 80 परसेंट ऐसे बच्चों में एंटीबॉडीज मिली हैं। यानी ये बच्चे ऑलरेडी इन्फेक्टेड हैं, उनके अंदर एंटीबॉडीज हैं। इसलिए स्कूल्स को ओपन कर देना चाहिए, लेकिन कुछ मेजर्स के साथ में, जैसे सभी स्कूल स्टाफ का प्रॉपर वैक्सीनेशन हो, मतलब सभी स्कूल स्टाफ जितना भी है, ड्राइवर, पीएन, सब उनके लिए वैक्सीनेशन प्रोक्योर हो और पहले उनका वैक्सीनेशन हो। अगर साइंटिस्ट चाहें तो स्कूल स्टाफ के लिए डोजेस के बीच में जो गैप है वो कम करने के लिए रिकमेंड कर सकते हैं। पब्लिक कैंपेन चलाया जाए, पेरेंट्स को बताया जाए कि देखो बच्चा स्कूल जाएगा तो इतना नुकसान नहीं होगा जैसा आप सोच रहे हो, ऑलरेडी एंटीबॉडीज उनके अंदर हैं। और धीरे धीरे करके आप स्कूल खोलो, जैसे एक क्लास में अगर 20 बच्चे हैं तो अल्टरनेट डेज पे बुला लो, 10 को एक दिन बुला लो, अगले 10 को अगले दिन बुला लो। और इवन देखो हाइब्रिड लर्निंग को भी प्रमोट करना चाहिए। मान लीजिए कुछ पेरेंट्स ऐसे हैं जो बोलते हैं कि नहीं भैया हम तो भेजना ही नहीं चाहते अपने बच्चों को स्कूल, तो उनको ऑनलाइन शिक्षा हासिल करने के लिए चॉइस दे दो कि ठीक है आप घर बैठे क्लास लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है, जो भेजना चाहता है वो भेज ले। कोविड रिलेटेड प्रोटोकॉल्स जो है उनका प्रॉपर पालन किया जाए, जैसे hand hygiene, proper ventilation, students के बीच में गैप, सब कुछ मतलब इनका प्रॉपर ध्यान रखा जाए। इसके साथ साथ स्टाफ के लिए मेडिकल कंसल्टेशन भी अवेलेबल होनी चाहिए, ताकि पेरेंट्स को कभी भी मेडिकल कंसल्टेशन की आवश्यकता हो उन्हें इधर उधर भागना ना पड़े। अंत में आर्टिकल में कहा जाता है, देखो नियर फ्यूचर में एकदम से कोविड नाइन्टीन की जो महामारी है वो ख़त्म नहीं होगी और बच्चे आइसोलेट रहते हैं तो उनकी ये कॉस्ट उन पे बहुत ज़्यादा पड़ती है और 100% गारंटी कभी भी स्कूल देने के लिए नहीं राजी होंगे कि हाँ आपका बच्चा जो है वो कोविड नाइन्टीन इफेक्टेड नहीं होगा, ऐसी गारंटी कोई भी नहीं दे सकता। तो हमें म्यूचुअली ट्रस्ट इस्टेब्लिश करने की आवश्यकता है। कोविड नाइन्टीन सेफ्टी प्रोटोकॉल का हम पालन करें, वैक्सीनेशन, अननेसेसरी ट्रैवल को अवॉइड करें। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी सहायता से कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन से बचा जा सकता है और स्कूल्स को ओपन किया जा सकता है, जो कि आज के समय में आवश्यकता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया स्कूल ओपनिंग से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.